तुनो तुनो मेरे बास अबने आने रभ्य वल के दस्वी तारिक को अरे आयर बार अब भी लवल आने वाले इस बार की क्या तैयारिया किये वह अबू तो मुझे कह रहे हैं घर साजाना पूरे नए तरीके से अरे यार मेरी भी तो नहीं लेनी है मैंने पुरानी है कर द्रेस होना चाहिए यार रफाट तु बता नहीं है यह सब स्टाल करें ओडर जो बिछले साल की आता अब मकर साभश बता क्या प्लाइन थेरा प्लाइन थे यह सब कुछ पता चलएगा कि वो कि यह बारा बज गए हो देर हो रही है मुझे घर जाना अब बना टाइट करें आए रहा रहा है रहा है इस बार कोई अलग ड्रेस दिल्वाना चाह रहे है और वह हमें बताना भी नहीं चाह रहा है अपित तो कोई बात नहीं हम भी वैसा ही सुट से लवा लेते हैं वह कैसे और आमेद भाई क्या आल है यार आमेद भाई कल हम सब दोस्तों के कपड़े अब तक पहुंच जाएंगे सेम अरफात के डिजाइन का सूट हम सब का बनेगा ठीक है अरफात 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 तो ये अरफात ने क्या सोच है क्या अलग करने वाला है वो इस बार राक राक से वाकिफ हो उसकी और तो पता है इस दफ़ा वो अपनी घर की मेफिड में किसको बुलाने वाला है इमरान अप्तारी को बुलाने वाला है क्या है पतानी तो क्या कह रहा है यार मुझे तो कुछ स मरभाद मरभा बड़ी बड़ी ओमारा था ये करूंगा कुछ अलग करूंगा क्या लग ये तूने गर साजाया अश्ग पूरा दिन हमारे साथ था सेम ड्रेस पेहने तूने किया क्या अलग इसके गुबाहरे में कोई हवाश हवा नहीं है ये बस लंबी छोड़ा था भाई साब ने आज तक पूरा हैदराबाद नहीं देखा और अनायद भाई आप क्या कह रहे थे के कराची जाएंगे बाई का प्लैन फेल हो गया था बताना क्या किया तुने एहमद भाई कोई भी प्लैन फेल नहीं हुआ और ना ही मुझे कोई नया ड्रेस से लवाना था और ना ही कराची जाना था हम बाराबियल उल तो हर साल मनाते हैं अपने घर वगरा सजाते हैं लाइट स लगाते हैं जंडे लगाते हैं यह सब अच्छी चीज़ें मैंने इस दफ़ा सिर्फ ये सोचा और अपना जहिन इस चीज़ पर मबनी किया कि रभीयल उल के स्टार्ट होते ही मैं अपनी आज से मेरी कोई भी नमाज कजा नहीं होगी इन्शालला आप भी दूआ करना कि मैं अपनी बात पर काइम रह सकूँ और आज से हमारे आखरी नभी हजरत मुहम्मद अल्लाहु अल्हाली का ये उम्मती हमेशे सच बोलेगा कभी छूट नहीं बोलेगा इस प्रश्पी एंड़ेगा बात वहाद़ मुचे नहीं गरुचाइब पग्रश्पी दूट मेरेट आखरी नहीं होगी आरे पक्रश्पी अजरोगे आखरी दूट वहाद़ेगा